नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, सिंगल मेस वाला footing तो मैंने आपके लिए बहुत बार अपने चैनल पे लाया है। आज दोस्तों कुछ नया करता हूं। आज मैं आपके लिए यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, footing डालने का जो काम है वो प्रोसेस पे है। तो आज मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि double mesh वाला जो footing है वो किस तरह से लगाते हैं, चेयर कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, साथ ही साथ दोस्तों जो डेवलपमेंट लेंथ है वो कितना होना चाहिए, और साथ ही साथ जो कॉलम में दोस्तों एल मोड़ते हैं उसका फुट बनाते हैं दोस्तों, डक फुट जिसको बोलते हैं, तो वो कितना ज़्यादा होना चाहिए। मतलब कि पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं एक्सकावेशन की। तो इसकी गहराई दोस्तों साढ़े चार फीट रखी गई है। दोस्तों मेस की अगर बात कर लेते हैं डायमेंशन की, तो साढ़े चार फीट बाई साढ़े चार फीट की है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले इसको बनाने में सबसे पहले दो इंच बालू बिछाया गया है, उसके बाद एक ईंट सोलिंग किया गया, मतलब तीन इंच मोटा सोलिंग किया गया है, और उसके बाद दोस्तों तीन इंच का दोस्तों पीसीसी इसके ऊपर में किया गया। उसके ऊपर दोस्तों आपको क्या करना है कि दो इंच का, कम से कम मैं बता रहा हूँ आपको, पचास एम एम का जो आपका कवर ब्लॉक आता है उसको लगाना है, और उसके बाद दोस्तों आपको मेस बिछाना स्टार्ट करना है। दोस्तों इस वाले केस में 10 एम एम का जो मेस देख रहे हैं, जो जाली बनाया हुआ है दोस्तों, वो 10 एम एम के सरिया का बनाया हुआ है। दो लेयर में आपको मेस देखने को मिल रहा है। और मेस में दोस्तों जो डेवलपमेंट लेंथ है वो नीचे से जो एल तरफ मुड़ा हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं सरिया में वो तीन इंच मुड़ा गया है, ऊपर से भी दोस्तों सरिया में तीन इंच मुड़ा गया है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आखिरकार इसका सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस कितना है दोस्तों। तो एक सरिया से दूसरे सरिया की दूरी दोस्तों छः इंच रखी गई है। अब दोस्तों बात कर ले तो ये एल जो मोड़ा हुआ है कॉलम में, ये दोस्तों सिक्सटीन डू फॉर्मूला होता है, सिक्सटीन डी, ठीक है। जितना एम एम का सरिया हो उसको सोलह से गुना करना, उतना एम एम आपको देना है। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना चाहिए दोस्तों कि बारह इंच से कम इसको नहीं देना। आमतौर पे मिस्त्री इसको दोस्तों डेढ़ फीट का रखते हैं, जो कि सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों, चूंकि कॉलम जो है वो footing पे ही रेस्ट करता है। एक चीज़ का आप ध्यान देंगे कि यहाँ पे जो मिट्टी में दोस्तों आपका जो सरिया सट रहा है दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना होगा कि मिट्टी को झाड़ करके दोस्तों साइड से भी आपको क्या करना होगा कि पचास एम एम का जो कवर ब्लॉक है दोस्तों उसको आपको चारों साइड से लगाना है। आप देख सकते हैं दोस्तों दो साइड से आपको कवर ब्लॉक देने की उतना आवश्यकता नहीं है दोस्तों, कंक्रीट को फैलाएंगे उस अंदाजे से तो हो जाएगा, लेकिन एक साइड दोस्तों देख रहे हैं जहाँ पे मिट्टी टच कर रहा, मतलब कि सरिया में मिट्टी का कोई भी कांटेक्ट नहीं होना चाहिए, वरना क्या होगा दोस्तों कि नमी धीरे धीरे मिट्टी से सरिया में आ जाएगा और उसके बाद दोस्तों footing और उसके बाद कॉलम तक दोस्तों यहाँ पे जंक पहुँच जाएगा। ये हमारे कॉलम के स्ट्रेंथ के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। दोस्तों जब भी आप काम करें, चेयर की बात कर लेते हैं, तो इस पूरे footing में दोस्तों दो चेयर यहाँ पे देख सकते हैं, एक चेयर लगा हुआ है, दो चेयर एक सीध में और दो चेयर एक सीध में, मतलब कि चार चेयर दोस्तों लगाया गया है। और जिस तरह मैंने बताया कि दोनों मेस यानी कि दोनों जाली के बीच दोस्तों छः इंच का गैप रखा गया है, मतलब कि जो चेयर का हाइट है दोस्तों वो 6 इंच रखा गया है। तो कुछ इस तरीके के दोस्तों आज मुझे लगता है कि वैसे लोग जिनके यहाँ footing थोड़ी सी मजबूती से डालनी है, मतलब कि उनका जो सॉइल का दोस्तों जो स्ट्रेंथ है वो कम है, इस तरीके का footing का इस्तेमाल वो कर सकते हैं। तो फिर मिलता हूं दोस्तों एक अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। ध्यान रखिए अपना। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।